हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात करेंगे T B Z okay Tribhovandas Bhimji Zaveri Ltd, ये पर्टिकुलर शेयर से रिलेटेड बातें करेंगे। कंपनी करती क्या है, कंपनी का बिजनेस मॉडल है, क्यों शेयर के बारे में बात की जा रही है, क्या इस शेयर को लेना चाहिए, अगर लेंगे तो क्या स्टॉप लॉस रहेगा, कितना रिटर्न दे सकता है, रिस्क रिवॉर्ड रेशो क्या है, रिस्क मैनेजमेंट क्या है, वो सारी चीज़ों से रिलेटेड हम बातें करेंगे। बट बिफोर द वीडियो में आगे बढ़े, आपसे रिक्वेस्ट करूंगा चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल की नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें, चीज़ों को सीखें और जितना चीज़ों को सीखेंगे उतना पैसा आपका बनता हुआ नजर आएगा। ओके, बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, बट लाइक कमेंट शेयर जरूर करिएगा, इससे मोटिवेशन बढ़ता है। आपको पता ही है आपके लिए अच्छे से अच्छे स्टॉक्स यहाँ पर लाए जाते हैं जो कम टाइम में आपको अच्छे रिटर्न दे। ओके, बट स्टिल सीखना बहुत जरूरी है और सीखने के साथ साथ अगर कोई हमारे साथ काम करना चाहता है रियल में और सच में अच्छा खासा पैसा यहाँ पर over a period of time हमसे बनाना चाहता है तो double eight six zero five four zero five zero one eight one six nine two six seven two six one zero three seven दोनों नंबरों को सेव कर लीजिए। हमारे पास कोर्स की <clears throat> सॉरी कोर्स की यहाँ पर सुविधा उपलब्ध है जहाँ पर basics to advance technical research fundamental यहाँ पर ब-, अ, किस तरीके से risk reward ratio, risk management कब यहाँ पर लेना होता है, कब बेचना होता है, ये सब चीज बताई जाती है। थ्री मंथ्स की hand holding, strategy use in stock market, online notes और बीस हजार रुपए का कोर्स केवल। दुनिया यहाँ पर दुनिया की किसी मार्केट में इस कोर्स को करके जाइएगा, डेफिनेटली पैसा बनाते हुए नजर आएंगे। और इसके अलावा अगर मैं आपको बताऊं तो ये कोर्स बाहर अगर करोगे तो लगभग आपको डेढ़ से दो लाख रुपए देने पड़ेंगे पूरे कंप्लीट कोर्स को करने के लिए, बट आपको सिखाया जा रहा है। इसके अलावा अगर आप WhatsApp group में ज्वाइन होना चाहते हैं या WhatsApp group में ज्वाइन ही है, जहाँ पर बारह सौ रुपये पर मंथ दे के आप ग्रुप में मेरे दिए गए स्टॉक्स का फायदा उठा सकते हैं और वहाँ पर अपनी पोजीशन बना के पहले से अच्छा खासा पैसा बना सकते हैं। दूसरी बात, बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन वहाँ भी नहीं देते, बट अगर किसी को साथ में काम करना हो, पोर्टफोलियो बड़ा है तो इन नंबरों पर कॉन्टैक्ट करें, साथ में मिलके काम करें। एक बार कॉल मैसेज करके देखे, बात करके देखिए, अगर अच्छा लगे तो काम करिएगा। यहाँ पर चीजें अपने आप आपको समझ में आ जाएगी। TBZ की बात करें तो सेवन फाइव नाइन मतलब सात सौ उनसठ करोड़ रुपए की ये कंपनी है। पी की बात करें तो पंद्रह का पी है, इंडस्ट्री का पी थर्टी वन का है, तो आपको ये शेयर काफी सस्ता नजर आ रहा होगा। बट पी के बेस पे यहाँ पर कभी शेयर यहाँ पर देखते नहीं है। इसके अलावा हम देखें आर ओ सी आर ओ ई कुछ खास यहाँ पर नजर नहीं आता। कंपनी के ऊपर डेट भी है। प्लेजिंग की बात करें कोई प्लेजिंग नहीं है और एक सौ उन्नीस रुपए का इसने, इसने अभी कुछ दिन पहले ही यहाँ पर फिफ्टी टू वीक हाई भी लगाता हुआ नजर आया। दस की फेस वैल्यू है और कंपनी करती क्या है वो देख लेते हैं सबसे पहले। तो यहाँ पर आपको पता चलेगा कंपनी यहाँ पर is engage in the business of retail sales of ornaments made of gold, diamond, silver, platinum and precious stones through its showroom and franchisee stores. Okay, तो कंपनी यहाँ पर अलग-अलग तरीके के, अ, यहाँ पर बात करें JEWELLERY बनाती हुई नजर आती है। TBZ के नाम से काफी फेमस भी है। एक बार जाके यहाँ पर आप देखोगे तो आपको पता चलेगा इनके ब्रांड एम्बेसडर भी यहाँ पर, यहाँ पर आप देख सकते हैं इनके ब्रांड एम्बेसडर आपको दिखाई देंगे, अलग बड़े बड़े यहाँ पर जो हीरोइंस है, ओके, जो एक्ट्रेसेस है वो यहाँ पर सारा अली खान यहाँ पर इनकी ब्रांड एम्बेसडर है। यहाँ पर इनके देख लीजिए रिंग ब्रेसलेट वगैरह, इनके बारे में और जानना है तो कंपनी के ऊपर दे, जाइए देख लीजिए। बहुत पुरानी कंपनी यहाँ पर नजर आती है, ओके, और कंपनी यहाँ पर अच्छा खासा काम करती हुई नजर आ रही है। अब बात करते हैं कंपनी के और भी चीजों से रिलेटेड, तो यहाँ पर देखिए लगभग एक सौ सत्तावन साल इस कंपनी को यहाँ पर हो चुके हैं, okay, 157, and it is currently being run by the fifth generation of the family. मतलब बात करें इनका ये पुश्तैनी काम है, ओके, जनरेशन टू जनरेशन इसी काम को यहाँ पर हैंडल करती है। First jewellery to offer a buyback guarantee as early as 1938। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रोडक्ट पोर्टफोलियो की बात करें, मतलब जो भी गोल्ड और किससे रिलेटेड जितनी भी ज्वेलरीज होती है वो सब यहाँ पर मिलेगी। वेडिंग ज्वेलरीज यहाँ पर मिलेगी। मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी इनके पास अच्छी खासी है। ब्रांड वैल्यू की बात करें, इतना पुराना है तो ब्रांड वैल्यू भी ऑब्वियस सी बात है अच्छी खासी यहाँ पर रहेगी, ओके। तो सब चीज यहाँ पर क्या नजर आता है, अच्छी नजर आती है। मुझे बस एक कंसर्न क्या नजर आता है यहाँ पर, डेट। कभी भी ज्यादा डेट होता है तो वहां पर कहीं ना कहीं प्रॉफिट का थोड़ा सा ऊपर नीचे होता हुआ नजर आता है। बट अगर हम बात करें, आप देखिएगा इस शेयर को तो वो चीजें अब नकारती हुई नजर आएगी। देखिए इस यहाँ पर देखिए अच्छी खासी गिरावट है, small cap micro cap share है तो गिरावट भी हो वहीं पर ये दिखाई देगी। बट बात करें भागने की तो शेयर भागता भी वहीं पर ही नजर आता है। अब बात करें यहाँ पर चीजों की तो यहाँ पर इसके देखिए कंपनी लगातार यहाँ पर अच्छा काम कर रही है। जो 79 करोड़ रुपीस की सेल्स थी, यहाँ पर हम बात करें जस्ट because of Covid, अभी आप देखोगे फिर फाइव सेवन वन, पाँच सौ सत्तावन करोड़ रुपए की सेल्स हो रही है। 32 करोड़ रुपीस का यहाँ पर प्रॉफिट हो रहा है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट और नेट प्रॉफिट भी देखो तो 11 करोड़ रुपए का यहाँ पर नेट प्रॉफिट होता हुआ दिखाई दे रहा है। ईपीएस में अच्छा खासा यहाँ पर बढ़ोतरी यहाँ पर दिखाई दे रही है, ओके। और यहाँ पर ईयरली आप देखोगे तो कंपनी यहाँ पर 3% का मार्जिन था वो 6% हो गया है। 18 करोड़ का प्रॉफिट 32 करोड़ हो गया है, 2 करोड़ का यहाँ पर नेट प्रॉफिट 11 करोड़। तो क्या दिखाई दे रहा है यहाँ पर, दिखाई दे रहा है चीजें अच्छी है, सब कुछ अच्छा यहाँ पर चल रहा है कंपनी का। इसके अलावा आप देखोगे तो कंपनी यहाँ पर अब दोबारा अच्छा खासा परफॉर्म करती हुई नजर आई है। 125 करोड़ से यहाँ पर 130 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट हो गया है, ओके। 57 करोड़ से 49 करोड़ का यहाँ पर, मतलब कंपनी एक आध बारी घाटे में रही है, अदरवाइज कंपनी अच्छा खासा परफॉर्मेंस करती हुई नजर दिखाई दी है। यहाँ पर रिजर्व्स की बात करें, रिजर्व्स है कंपनी के पास, ओके। ईयरली बेसिस पे आपको नहीं दिखाई देगा कि ईयरली बेसिस पे यहाँ पर कुछ ज्यादा यहाँ पर कोई कंपनी ने कुछ किया है, बट स्टिल कंपनी अब उस, इसलिए आपने देखा भी है कि चार्ट यहाँ पर गिरता हुआ नजर आया, बट कंपनी अब अच्छा खासा करती हुई नजर आ रही है, तो शायद यहाँ पर कंपनी उस लेवल तक दोबारा पहुंची जा सकती है। रिजर्व्स की बात करें, 500 करोड़ के आसपास के रिजर्व्स है, बोरोइंग भी है, 1 करोड़ पर वर्किंग प्रोग्रेस में लगा रखे हैं। कैश की बात करें, अच्छा खासा कैश पड़ा हुआ है कंपनी के पास।
ओके, पॉजिटिव कैश फ्लो है, एज वेल एज यहाँ पर देखिए 74.12% के शेयर यहाँ पर प्रमोटर्स के पास है, एफ आई के पास 0.56% है और पब्लिक के पास यहाँ पर 25% के शेयर है, जिसमें से 4.18% के शेयर अलग अलग यहाँ पर आ, मलाबार गोल्ड ने ले रखा है एंड विजय कुमार यहाँ पर इन्होंने 1.03% की होल्डिंग ले रखी है। तो अब बात करें कि थोड़े से ही शेयर पब्लिक के पास है, बाकी सारे के सारे शेयर अच्छे हाथों में है। अब एक चीज मैं दिखाना चाहता हूँ, देखिए यहाँ पर रायका इन्वेस्टमेंट ने 2017 में 27 जुलाई को लगभग यहाँ पर कितने 6 साल के आसपास होते हुए आ रहे हैं, मोर देन 6 इयर्स हो गए हैं। एक सौ पांच रुपए के भाव से तीन लाख सत्तर हजार शेयर के three lakh six nine thousand यहाँ पर शेयर यहाँ पर लेते हुए नजर आए थे। तो अभी क्या नजर आता है, अभी ये नजर आता है कि ये शेयर गिरता हुआ, मतलब पुराने लोग यहाँ पर फंसे हुए, ठीक है, और वो यहाँ पर अब भाव आता हुआ दिखाई दे रहा है इतने सालों बाद, तो शेयर को इतना कम पे तो यहाँ पर निकालेंगे नहीं, शेयर बहुत ज्यादा यहाँ पर भागता हुआ नजर आ सकता है, क्योंकि काफी टाइम हम देखें इस शेयर को तो एक रेंज में यहाँ पर चलता हुआ नजर आया है। यहाँ पर आप देखोगे तो एक रेंज में ही चलता हुआ नजर आया, 6-7 साल की हम बात करें तो यहाँ पर ही शेयर चलता हुआ नजर आया, कंसोलिडेशन होता हुआ नजर आया। बट अब चीजें चेंज होती हुई नजर आ रही है, कैसे हो रही है वो चार्ट पे चलेंगे तब बताऊंगा। ओके, इससे रिलेटेड हम बातें करेंगे, बट उससे पहले रिक्वेस्ट करूं तो चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, आपको चीजों को बस समझना है। और यहाँ पर आप देखें इन नंबरों को नोट कर लीजिए, यहाँ पर कोर्स करिए, चीजों को सीखिए, as well as WhatsApp group में ऐड हो जाइए और साथ में काम करना है तो आपका पोर्टफोलियो बड़ा है, यहाँ पर कॉल करिए, साथ में काम करिए, अच्छा खासा पैसा आपका बनता हुआ नजर आता हुआ दिखाई दे सकता है। बात करें कंपनी की तो सबसे पहली बात हम यहाँ पर देखें तो आपको यहाँ पर चीजें पता चलेगी कि यहाँ पर जो 52 वीक लो था अठारह रुपए था, शेयर यहाँ पर भागता हुआ नजर आ रहा है। सबसे पहले मैं आपको कुछ बताना चाहता हूँ, हमने ये शेयर को यहाँ पर नाइन्टी रुपीज पे यहाँ पर बाई किया था अभी कुछ दिनों पहले, ओके, और ऊपर के लेवल पे हम यहाँ पर बेच के निकल भी गए थे। अब दोबारा यहाँ पर हमारी होल्डिंग है, तो इसलिए बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, इस चीज को याद रखिएगा। मुझे अभी ये शेयर में कोई कमी नहीं दिखाई देती। यहाँ पर आप देखोगे ये एक लगभग लगभग आप देखोगे तीन दो साल का यहाँ पर ब्रेकआउट होता हुआ दिखाई दिया, फिर यहाँ पर आप देखोगे ये वाला ब्रेकआउट होता हुआ दिखाई दिया, और एज वेल एज ये शेयर अब कहाँ की तरफ जाता हुआ दिखाई दे रहा है, मुझे ये शेयर यहाँ पर 127 और इस लेवल एक सौ छत्तीस रुपए के आसपास जाता हुआ दिखाई दे रहा है। यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा एक कोबरा पैटर्न या फिर आप कह सकते हैं पोल एंड फ्लैग का पैटर्न बनता हुआ नजर आ रहा है। जैसे ही आप ये शेयर यहाँ से निकलेगा तो चीजें और भागेगी। मैं अभी और चीजें बताता हूँ इसके बारे में। अगर किसी को लेना है तो सबसे पहले तो बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है। अगर कोई एंट्री बनाने की फिर भी सोच रहा है तो इस शेयर को जैसे ही ये शेयर एक सौ बीस रुपए के आसपास आएगा तो यहाँ पर एक छोटा सा रिस्क के साथ यहाँ पर आप बाई कर सकते हैं। और कोई अभी यहाँ पर बाई कर रहा है तो याद रखिएगा एक सौ चार से पाँच रुपए का एक स्टॉप लॉस रखिएगा। अगर चीजें नीचे आती है तो यहाँ पर आप नो लॉस, मतलब छोटे से लॉस के साथ यहाँ पर जरूर निकल जाएंगे, बट यहाँ पर अच्छा खासा शेयर यहाँ पर नजर आता है, चीजें अच्छी नजर आती है। इसके अलावा मैं आपको छोटा सी चीजें दिखाता हूँ यहाँ पर, तो आपको पता चलेगा जो मैं स्टेजेस की बात करता हूँ तो देखिए स्टेज टू थी, इसके बाद स्टेज थ्री आई, स्टेज फोर यहाँ पर चल रही थी और स्टेज फोर के बाद यहाँ पर आप देख रहे हैं कि स्टेज वन में ये शेयर काफी लंबे टाइम से रहा है, एक लंबा कंसोलिडेशन करता हुआ नजर आया है और ये शेयर जिस तरह जैसे ही यहाँ इस पर्टिकुलर लेवल से निकलेगा, ठीक है, पहला टारगेट इसके 137 के हैं, दूसरे टारगेट की बात करें तो दूसरा टारगेट इसका 160, इसका 194 और ये शेयर 256 की तरफ जाता हुआ दिखाई देगा, जो कि अगर हम यहाँ पर टार-, यहाँ पर देखें कि ये शेयर कहाँ कितने रुपए के टारगेट दे सकता है, तो अब ये शेयर लगभग 132% के रिटर्न अभी भी आपके पास बचे हुए हैं, ये शेयर वहां तक जाता हुआ दिखाई दे सकता है, ठीक है। बट याद रखिएगा कोई भी चीज लगातार भागती नहीं है, कोई लगातार गिरती नहीं है, और चीजें जब तक अच्छी है तो अच्छी है, जब गिरना शुरू करेगी तो आपसे वो रिटर्न छीन भी लेगी। तो सही टाइम पे प्रॉफिट बुकिंग, सही टाइम पे चीजों को लेना, स्टॉप लॉस के साथ काम करना, ओके, रिस्क मैनेजमेंट को ध्यान में रखना, अपनी आ, आ, जिस तरीके से आप काम करना चाहते हो वो सारे रूल्स आपको पता होना चाहिए। अगर जानना चाहते हो क्या होते हैं ट्रेडिंग के रूल्स, किस तरीके से सही टाइम पे चीजों को लिया जाता है, कब बेचा जाता है, किस तरीके से नए नए स्टॉक्स मैं आपके सामने लाता रहता हूँ, तो ये नए स्टॉक्स आते कहाँ से आप सीखना चाहते हैं तो इन नंबरों पे कांटेक्ट करें, ये कोर्स करें, तो आपको पूरा ए टू जी जो स्टॉक मार्केट होता है ना वो समझ में आ जाएगा। WhatsApp group आपके पास है और साथ में काम करना है तो मोस्ट welcome है। Thank you so much, God bless.